Hey, welcome you all to DECADEMY DEFENCE. This is Raviraj and आज की जो वीडियो है ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली उनके लिए जो CDS 2023 में अपियर करने वाले हैं। ये हमने कंप्लीटली STRATEGY VIDEO बनाया हुआ है, सो प्लीज़ आप इसे एंड तक देखो और एंड आई इंश्योर यू कि First ATTEMPT में if you follow our instruction तो पहले अटेम्प्ट में ही आपका ये एग्जाम डेफिनेटली क्लियर हो जाएगा। I M A, O T A, A F A and I N A, C D S examination के बाद, रिटर्न के बाद आप इस चीज़ के लिए एलिजिबल हो जाते हो, Indian Military Academy, O T A and A F A and I N A. ठीक है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। What is in the video? तो पहले हमने ये सब मेंशन करा हुआ है, पहले हमने टाइम स्टैम्प दे दिया, आप डिस्क्रिप्शन में जाके टाइम स्टैम्प के थ्रू किसी भी पोर्शन पे डायरेक्टली जा सकते हो। तो ELIGIBILITY, क्वेश्चन TREND, COACHING चाहिए, SELF STUDY चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है एक तरह से। जीएस पोर्शन हमने यहाँ कवर करा हुआ है क्योंकि जीएस पोर्शन में ही बहुत इशू हो जाती है, कट ऑफ क्लियर करने में ही इशू हो जाती है काफ़ी लोगों की। MATHEMATICS एंड ENGLISH, ये सारा पोर्शन हमने यहाँ कवर करा हुआ है। एक और हमारा इनिशिएटिव है, बहुत ही, अ, इशू हो जाती है जो जो नई अपीयरेंस कर रहे हैं एग्जाम के लिए, जो जो नए अपीयर हो रहे हैं स्टूडेंट, उनको क्वेरीज रहती है सर क्या करें क्या ना करें, तो पहले ये वीडियो देख लो कंप्लीटली। और दूसरा चीज़ क्या है, अगर कोई इशू अभी भी बच, बच रही है एग्जाम से रिलेटेड, DEFENCE EXAMINATION, CDS हो, NDA हो, CAPF हो, आप हमें यहाँ पे, अ, कॉन्टैक्ट कर सकते हो, Ravi for you and Shubham कास। ठीक है, टेलीग्राम पे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हो, टेंशन मत लो, हम आपके लिए हैं। दूसरा क्या है, क्विक इन्फो चैनल मुझे इसलिए मेंशन करा पड़ा, करना पड़ा क्योंकि लास्ट 15 डेज में जो CDS EXAMINATION हुआ था इस बार का 2022 सेकेंड वाला, तो 15 दिन में जो हमने टेलीग्राम इन्फो दिया था उससे डायरेक्टली 21 क्वेश्चन आए हैं। इसका अगर आपको प्रूफ चाहिए ना तो प्रूफ वीडियो हमने यहाँ बना के रखा हुआ है, वहाँ पे आप डायरेक्टली जाके देख लो। इसमें 1.5 के व्यूज़, मतलब 1500 लोग ने ऑलरेडी देख लिया है, आप भी जाके इसे देख सकते हो। और फिर हम पढ़ाते कैसे, आप पूछोगे सर टेलीग्राम में पढ़ाते कैसे, तो कुछ इस तरह पढ़ाते हैं मीम के थ्रू। मीम कुछ ऐसा हो गया, आप यहाँ पे पढ़ लेना, ये भी मीम है। अ, ये रशिया एंड यूक्रेन में जैसे वॉर हो रही है, then NATO and United Nation अभी किस तरह है, ठीक है, तो ये चीज़ आप देख लेना। एंड क्विक इन्फो कुछ इस प्रकार होता है हमारा, एंड क्विजेस हम लोग इसमें डालते रहते हैं बराबर time to time regular way में, ठीक है। अभी स्टार्ट करते हैं वीडियो मेन पोर्शन से, ELIGIBILITY क्या है। तो एज का जो रिक्वायरमेंट है वो है ए एफ ए के लिए 19 टू 23, राइट, एयरफोर्स अकेडमी। I M N I N A के लिए आपका 19 से 24 साल तक, ओ टी ए के लिए 19 से 25 साल तक। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देखें तो यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंसेस है। I M A O T A के लिए सिर्फ आपको ग्रेजुएशन का डिग्री होना पड़ेगा रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, उससे ऊपर कुछ नहीं। आई एन ए के लिए आपको क्या इंजीनियरिंग डिग्री होना अनिवार्य है, इसके ऊपर कुछ नहीं होगा, इंजीनियरिंग डिग्री होना ही पड़ेगा रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। ए एफ ए, ए एफ ए के लिए आपको ग्रेजुएशन फिजिक्स, अ, सॉरी, हाँ, ग्रेजुएशन फिजिक्स एंड MATHEMATICS में आपका होना पड़ेगा, एंड क्लास 12 में MATHEMATICS एंड फिजिक्स होना पड़ेगा, एंड बैचलर डिग्री जो है इंजीनियरिंग में होनी पड़ेगी, ठीक है, इसके लिए भी इंजीनियरिंग ज़रूरत है। If you analyse the subject versus question analysis, तो आप देखोगे एक सब्जेक्ट जो है उसका TREND हमेशा बहुत हाई रहा है, SCIENCE।
SCIENCE में thirty, thirty one, thirty, twenty nine, twenty eight and thirty two. So basically जो TREND रहा है ना वो बहुत हाई रहा है इस बार SCIENCE में। 31 या 30 से 30 अराउंड क्वेश्चन SCIENCE में पूछे ही पूछे जाते हैं। उसके बाद उसके बाद देखें तो POLITY, POLITY का वेटेज है अराउंड 18 क्वेश्चन, 13, 20, 19, 14 और 18। तो अगर आप देखोगे तो 15 क्वेश्चन जो एवरेज में अगर लो तो POLITY से 15 क्वेश्चन एवरेज में आते हैं। फिर आप देखोगे GEOGRAPHY का वेटेज क्या है, तो GEOGRAPHY का वेटेज जो है 17 मिनिमम गया है और मैक्सिमम गया है 24, जो आपका CURRENT AFFAIRS मिला के भी है इस बार का, इस बार जो एग्जाम हुआ था उसमें 24 क्वेश्चन CURRENT AFFAIRS static मिला के पूछा गया था, ठीक है। तो GEOGRAPHY का आप ले सकते हो अराउंड 19 टू 20 ऑन एन एवरेज, 19 टू 20। फिर आप देखोगे HISTORY का, HISTORY का क्वेश्चन 21 से 20 ये स्टैग रहा है, तो HISTORY is very important subject right now for us, ठीक है। तो 20 क्वेश्चन HISTORY का एवरेज ले सकते हैं। CURRENT AFFAIRS जो हो गया 21, 15, 14, 20, तो CURRENT AFFAIRS काफ़ी फ्लक्चुएटिंग रहा है, तो 15 हम लोग एवरेज में लेते हैं CURRENT AFFAIRS को। फिर हो गया ECONOMICS, तो ECONOMICS का 9, 12, 11, एक सेकेंड, हम्म, 11, 9, 6, 9, तो कह सकते हो कि 6 टू 10 ECONOMICS का क्वेश्चन जो है 6 टू 10 के बीच में, अ, पेंडुलम की तरह वो हो रहा है, टू एंड फ्रो में चल रहा है। फिर हो गया मिसलेनियस, 2 होते हैं, कभी 4 होते हैं, कभी 5 होते हैं, तो इस तरह से मिसलेनियस देख सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं, COACHING चाहिए या SELF STUDY? मेरा आंसर है SELF STUDY, ठीक है। क्यों पूछोगे तो इसके पीछे कुछ रीज़न है। कैसा? SELF STUDY आप करोगे तो क्या क्या रीज़न इसमें फिगर आउट करनी पड़ेंगी। पहले आपको वीकनेस एंड स्ट्रेंथ आपको निकालना है कि वीकनेस क्या है। वीकनेस स्ट्रेंथ का मतलब क्या हो गया, स्ट्रेंथ किसी का SCIENCE मजबूत होता है, किसी का HISTORY मजबूत होता है, तो इस हिसाब से, अ, आपको फिगर आउट करना है कि आपका क्या स्ट्रॉन्ग पार्ट है। SCIENCE है तो it's a very good thing because SCIENCE में अकेले ही 28 क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। तो SCIENCE है तो उसे थोड़ा और स्ट्रॉन्ग कीजिए, आप रीच कीजिए कि 25 क्वेश्चन आप सही कर पाओ SCIENCE में, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग देखेंगे कि एनालाइज करो पी वाई क्यू को, पहले ही पहले ही बार में पी वाई क्यू एनालाइज करो, क्योंकि हम लोग को फिगर आउट करना पड़ेगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से कि क्वेश्चन किस प्रकार के आ रहे हैं, ठीक। उसके बाद हो गया क्वेश्चंस का TREND देखो आप, TREND इन अ सेंस कि क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं, एनालिटिकल पूछते हैं, फैक्चुअल पूछते हैं, ठीक है, वो चीज़ आप फिगर आउट करो। फिर नोट टेकिंग करना है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स का, सारे पॉइंट को नोट टेकिंग नहीं करना है। जैसे क्लास 6 का अगर आप GEOGRAPHY का बुक लोगे तो क्लास 6 का GEOGRAPHY का बुक एक पेज से 2 पेज का नोट बनेगा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं बनेगा, ठीक है। अगर वही आप उसको बहुत एलाबोरेटली क्लास 6 का नोट बनाओगे तो उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक क्वेश्चन मुश्किल से पूछा जाता है, ठीक है। तो पहले आपको इंपॉर्टेंट पार्ट देखने हैं कि कहाँ से आप नोट बना सकते हो उसी हिसाब से, और वो आपको सिर्फ पी वाई क्यू एनालाइज करने से पता चलेगा। फिर क्वेश्चन TREND करो और सब्जेक्ट वर्सेस क्वेश्चन एनालिसिस आप फिगर आउट करो कि कौन से सब्जेक्ट में क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। जैसे SCIENCE का, SCIENCE का सबसे ज़्यादा वेटेज है 28 प्लस, मतलब 29 टू 30 क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं, ठीक।
उसके बाद आप देखो कि सिलेबस जो है वो मिड फेब तक कंप्लीट हो जाना चाहिए। जैसे आपका अप्रैल में एग्जाम है, ठीक है, तो अप्रैल में एग्जाम है तो मिड फेब तक सिलेबस कंप्लीट कर लो, सो दैट कि आपके पास दो महीना रहे रिवीजन के लिए। तो लास्ट के two months only for revision, उसके ऊपर कुछ नहीं। And test paper, test paper लगाना ज़रूर, बहुत ज़रूरी है। टेस्ट पेपर लास्ट के दो महीने या उससे पहले भी लगा के आप चेक करते रहो तो वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक। फिर अब कवर कैसे करें सब्जेक्ट्स को। पहला science. Science is a very important subject, मैं बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि इससे क्वेश्चन बहुत ईजी आते हैं एंड बहुत ज़्यादा आते हैं। तो SCIENCE कवर करने का एक ही तरीका है, दो तरीका मैंने बनाया in fact, smart work and hard work. अगर आप पूछोगे कैसे करें तो स्मार्ट वर्क में देखो N C E R T nine and ten, class nine ten N C E R T cover करो, दो बुक बस हो गया, उसके ऊपर कुछ नहीं चाहिए, क्योंकि इसी से, यही दोनों बुक से ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। बहुत ब्रीफली वे में कवर करना है आपको इस चीज़ को और नोट्स बनाना है। और दूसरा क्या है, हार्ड वर्क में अगर आप लोगे तो क्वेश्चन इसमें ज़्यादा आएंगे, लेकिन बशर्ते आपको मेहनत करनी पड़ेगी। Six to ten N C E R T करो SCIENCE का, प्लस लूसेंट का बुक कवर करना है। लूसेंट का बुक होता है तो इसमें bio, biology, physics and chemistry, हर एक पार्ट जो है थर्टी पेजेस के आते हैं, तो ये नाइन्टी पेजेस का SCIENCE होता है। लूसेंट में नाइन्टी पेजेस का SCIENCE का पार्ट होता है, तो वो पार्ट आप कवर कर लो। Twenty five plus question definitely आ जाएंगे, क्योंकि लूसेंट से इस बार, इस बार लूसेंट से अकेले दस क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, तो वो इस हिसाब से रेलेवेंसी इसका बहुत ज़्यादा हो जाता है। नेक्स्ट, हाँ, पॉइंट्स टू रिमेंबर। अब आपको क्या क्या याद रखना पड़ेगा during, uh, preparing SCIENCE, for SCIENCE क्या क्या याद रखना पड़ेगा। तो पहला चीज़ जो है समरी बॉक्सेस जो होती है एंड में, वो आपको छोड़ना नहीं है। आप पूछोगे समरी बॉक्सेस क्या होते हैं सर, वो मैं अभी बताता हूँ। इसके बाद एग्जाम्पलर क्वेश्चंस जो होते हैं वो भी आपको छोड़ना नहीं है। Boxes and do you know part, ये आपको छोड़ना नहीं है। क्या आप अब देखो समरी बॉक्सेस जो मैंने बताया था, ये होता है summary boxes, what have you learn, हर एक चैप्टर के एंड में आपको ये मिलेगा, तो ये पार्ट आपको बहुत बढ़िया से कवर करना है। दूसरा हो गया बॉक्सेस, जो डू यू नो पार्ट करके बॉक्सेस बनते हैं SCIENCE में, आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, तो ये वाला पार्ट कवर करना है, क्योंकि डू यू नो पार्ट से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा गया था। जैसे देखो आप यहाँ पे वीनस जो एटमॉस्फेयर है वो thick white yellowish colour cloud जो होता है सल्फ्यूरिक एसिड है, तो यहाँ पे क्वेश्चन इस बार पूछ लिया था, इसी बार के CDS में क्वेश्चन पूछ लिया था, ठीक है। और फिर एग्जाम्पलर क्वेश्चन अगर आप बोलोगे तो एग्जाम्पलर क्वेश्चन जो एग्जाम्पल दी रहती है चैप्टर के एंड में, चार से तीन, तीन एग्जाम्पल दी रहती है, वहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन यूपीएससी उठाता है, तो इससे आपका रेलेवेंसी बढ़ जाता है इस पार्ट का। तो ये पार्ट आप तीनों नहीं छोड़ना है आपको, ठीक है। ये पॉइंट जो है बहुत बेहतर तरीके से याद कर लो आप सब। उसके बाद आता है कि क्या नोट डाउन करना है इस पर। तो फ्री यूट्यूब लेक्चर्स हम लाने वाले हैं अपने चैनल पे, तो उसके लिए आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो चैनल को। यहाँ तक आपको कंटेंट अच्छा लगा तो kindly subscribe, because you need, we need, we need our your support so that we could grow for you all. उसके बाद हो गया soon will publishing our notes. हम लोग अपना नोट्स अभी पब्लिश करने वाले कुछ टाइम में, तो प्लीज़ हमसे बने रहिए, जुड़े रहिए। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, उसमें आपका ही फायदा होगा। फिर आते हैं POLITY में। तो POLITY में भी हमने दो पार्ट डिवाइड किया, smart work and hard work में। तो ओनली लक्ष्मीकांत, स्मार्ट वर्क में अगर आप देखोगे तो ओनली लक्ष्मीकांत पढ़ लो, बहुत एनफ है, ठीक है। दस से पंद्रह क्वेश्चन इसी से आ जाते हैं आराम से।
टेन टू फिफ्टीन के बीच में। एंड हार्डवर्क आप देखोगे तो Laxmikanth plus Indian constitution at work, class eleven का जो एनसीईआरटी है वो पोर्शन कवर करो। फिफ्टीन प्लस क्वेश्चन डेफिनेटली आते हैं, क्योंकि इस बार भी सीएपीएफ में पूछा गया था, तो इन इट्स चांसेस इज मोर कि सीडीएस में भी पूछे, ठीक है। उसके बाद हो गया आपका इंडियन POLITY कुछ ऐसा दिखता है, एंड ये क्लास इलेवन का एनसीईआरटी। पॉइंट्स टू रिमेंबर, नेसेसरी नहीं है हर एक चीज़ का नोट्स बनाना। जो आप लक्ष्मीकांत में पढ़ोगे तो उसका हर चीज़ का नोट्स बनाना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि लक्ष्मीकांत खुद में एक नोट्स है। अगर आप उसे ब्रीफली देखोगे तो लक्ष्मीकांत खुद में एक नोट्स है। और एक और चीज़ जो डिफरेंसेस बिटवीन है लक्ष्मीकांत में, जैसे supreme court and high court, काफ़ी ज़्यादा सिमिलैरिटी देखेंगे आप वहाँ पे, तो उसमें जो डिफरेंसेस है वो आप नोट डाउन करना। प्रेसिडेंट एंड गवर्नर के बीच में जो डिफरेंसेस है वो नोट डाउन करना, और बहुत सारे एग्जाम्पल्स है उसमें। फिर स्मार्ट टेबल्स बनाओ किस चीज़ का, रिट्स जो होती है, पार्डनिंग पावर जो होती है प्रेसिडेंट की, उसके बाद हो गया मोशंस जो होता है पार्लियामेंट का, उस पर क्या क्या डिफरेंसेस है दोनों मोशंस में, बहुत प्रकार के मोशंस आते हैं, privilege motion, cut off motion, है ना, तो वो सब चीज़ आपको कवर करना है। फिर हो गया इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स, क्योंकि आप देखो प्रीवियस ईयर जब एनालाइज करोगे ना तो बहुत सारे आर्टिकल्स है जो बार बार पूछे गए हैं काफ़ी बार, जैसे आर्टिकल आपका आर्टिकल, अ, वन, आर्टिकल फोर्टी टू, आर्टिकल फोर्टी फोर, है ना, उसके बाद फिर फंडामेंटल राइट से रिलेटेड आर्टिकल्स, तो ये सारा कुछ ना बहुत बार पूछा गया है, तो वो चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि आप उसे नोट डाउन करके रखो। नेक्स्ट है GEOGRAPHY के लिए। GEOGRAPHY में आप देखोगे, मैंने फिर यहाँ पे दो बार डिवीजन किया हुआ है। स्मार्ट वर्क में आप करो तो 11 से 12 टाइम कंज्यूमिंग नहीं रहेगा, बहुत ही टाइम सेविंग है स्मार्ट वर्क। 11 से 12 एंड डेफिनेटली 12 से 12 प्लस क्वेश्चन आपको यहाँ से आ जाएगा। हार्ड वर्क अगर आप देखोगे तो N C E R T plus G C Leong, क्योंकि जी सी लियोंग से दो क्वेश्चन पूछे गए थे इस बार, तो मैं प्रेफर नहीं करूँगा जी सी लियोंग करने के लिए। अगर आपके पास टाइम है तो definitely go for G C Leong and six to twelve N C E R T। Six to twelve करोगे तो चांसेस है कि you could score fifteen plus question, ठीक है। ये आपका यहाँ पे कुछ ऐसा बुक है क्लास 11 का, ये क्लास 12 का बुक है ऊपर वाला, एंड क्लास 11 के नीचे वाला, ठीक है। अब इसमें भी कुछ पॉइंट्स रिमेंबर करनी है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है पॉइंट्स टू रिमेंबर, ये चीज़ आप देख लो, ठीक है। हर एक सब्जेक्ट में मैंने पॉइंट्स टू रिमेंबर मेंशन करा हुआ है, तो वो चीज़ आप डेफिनेटली मत छोड़ना। पहला क्या है कि बॉक्सेस मत छोड़िए। आप पूछोगे सर बॉक्सेस क्या होते हैं, मैं बताने वाला हूँ इसके आगे। एमसीक्यू जो होती है चैप्टर के लास्ट में, एमसीक्यू से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है यूपीएससी। एनसीईआरटी के चैप्टर के लास्ट एमसीक्यू से डायरेक्ट क्वेश्चन यूपीएससी पूछता है। ग्लोसरी पार्ट जो होती है बुक के एंड में जो होगी 2-3 पेज होगी ग्लोसरी का, वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। टर्मिनोलॉजी इंपॉर्टेंट होती है वहाँ पे, ठीक है। क्लास 12 ह्यूमन GEOGRAPHY, अगर आपको क्लास 12 ह्यूमन GEOGRAPHY जो पूरा बुक है एक घंटे में कंप्लीट करना है तो हमारा वीडियो देख लो, प्लेलिस्ट में मिल जाएगा आपको, प्लेलिस्ट नहीं तो चैनल मिल जाएगा कि एक घंटे में हमने ह्यूमन GEOGRAPHY कंप्लीट करा हुआ है, थंबनेल आपको दिख जाएगा वहाँ पे। And P Y Qs at the end you have to solve that.
अगर आप देखो, मैंने बोला ना बॉक्स से क्वेश्चन पूछते हैं, डू नॉट लीव बॉक्सेस, है ना, बॉक्स से क्वेश्चन पूछते हैं, तो यहाँ पे देखो ये बॉक्स था, इससे डायरेक्ट क्वेश्चन इस बार पूछ लिया। इनफैक्ट बहुत बार पूछा गया है काफ़ी बॉक्सेस से, तो सीधे क्वेश्चन यहाँ से यूपीएससी ने पूछ लिया, तो बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। दूसरा है कि ये क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन है आपका MCQ, MCQ of NCERT, class 12 fundamental of physical GEOGRAPHY, तो वहाँ से ये एमसीक्यू क्वेश्चन है, डायरेक्टली वहाँ से कॉपी पेस्ट कर दिया यूपीएससी ने। प्लीज़ आप ये, ये क्या बोलते हैं इसे, ऑप्शंस भी देखो, ये डायरेक्टली ऑप्शंस यहाँ से कॉपी कर दिया गया है, ठीक है। उसके बाद आते हैं ग्लोसरी पार्ट। आप पूछिए, मैंने आपको बताया था यहाँ पे कि ग्लोसरी क्या होती है, glossary part, right. So this is the glossary part जो चैप्टर के एंड में मिलेंगे आपको। टर्मिनोलॉजी होती है, अबायोटिक क्या होता है, एडेप्टिक लैप्सरेट क्या होती है, एयरमास क्या होती है, है ना, asthenosphere. So this are the important portion. फिर आते हैं HISTORY पर। अब HISTORY कंप्लीट कैसे करें, तो इसके लिए सिंपल है कि HISTORY कभी कंप्लीट आप कर नहीं पाओगे क्योंकि HISTORY बहुत ब्रॉड है। एंशिएंट मिडिवल जो है ना बहुत ब्रॉड है, कहीं से भी यूपीएससी पूछ सकता है। बहुत बुक्स पढ़ेंगे फिर भी आपका कंप्लीटली नहीं होगा, लेकिन जो रेलेवेंट बुक है जिससे आप मोस्ट क्वेश्चंस कर सकते हो वो मैंने स्मार्ट वर्क में मेंशन करा हुआ है। हार्ड वर्क में थोड़ा और एक्सटेंडेड है। आप सिक्स से टेन, सिक्स से six seven eight and twelve N C R T, कौन सा six seven eight and twelve N C R T complete कर लो, जो थीम्स होता है ट्वेल्व का। एंड लूसेंट का जो है मॉडर्न पोर्शन पढ़ लो या स्पेक्ट्रम बुक पढ़ लो, लो मॉडर्न पोर्शन पढ़ लो या स्पेक्ट्रम बुक पढ़ लो। लूसेंट का मॉडर्न पोर्शन कितना 16 पेजेस का आता है बस, ठीक है, वो पढ़ लो या स्पेक्ट्रम पढ़ लो, एक ही बात है, हो जाएगा कंप्लीट। और हार्डवर्क में अगर आप चुनोगे तो आपके पास टाइम है तो ये पार्ट पोर्शन पहले करो, ठीक है। तमिलनाडु का बोर्ड लो, तमिलनाडु बोर्ड का जो इलेवन ट्वेल्व का बुक है एंशिएंट पर है, वो कंप्लीट करो। एंड देन लूसेंट का जो मॉडर्न है 16 पेजेस का वो कंप्लीट करो। तो ये पोर्शन आपके लिए रह जाएगा। क्वेश्चन जो मैंने मेंशन करा इससे कितना आ सकता है, तो इससे टेन प्लस क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा और इससे ट्वेल्व प्लस क्वेश्चन डेफिनेटली आने के चांसेस हैं, ठीक है। ये है कुछ, अ, एंशिएंट थीम्स के जो पिक्चर्स हैं यहाँ पे। अभी आपको पॉइंट क्या याद रखना है, पहली चीज़ क्या याद रखनी है कि never leave boxes mentioned in the chapter. Boxes जो है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है एनसीईआरटी में जो बॉक्सेस बनी होती है, आगे मेंशन करेंगे कैसे। टर्मिनोलॉजी जो पार्ट है, terminology part is very important, वो भी बताऊंगा। मैप एंड पिक्चर, उसको आप अच्छे से केयरफुली स्टडी करना है, मैप एंड पिक्चर को। एंड द ग्लोसरी पार्ट जो चैप्टर के एंड में होती है, कैसे मैं बताता हूँ। देखो मैप्स एंड पिक्चर्स, अब दिलमुन क्या है, यहाँ पे मगन दिया हुआ है, तो मगन जो है ये पार्ट, ये पार्ट को मगन कहा जाता था सऊदी, अ, सॉरी एक सेकेंड, हाँ ये मिडिल ईस्ट का जो पार्ट को मगन कहा जाता था ओमान साइड में, ठीक है। फिर ये पोर्शन हो गया। फिर कौन से रिवर पे मोहनजोदारो है, कौन से रिवर पे, अ, आपका हड़प्पा बसा हुआ है, तो सारा क्वेश्चन पूछा गया इनफैक्ट प्रीवियसली, तो वो इंपॉर्टेंट हो गया। ये पेलसाइड डस्ट ट्रैवलर, यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया कि सो मच रॉन्ग, ये जो स्टेटमेंट दिख रहा है ना आपका नीचे का, यहाँ से देखो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया गया, ठीक है। Copy paste, nothing is, uh, more relevant, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्ट क्वेश्चन आपको मिल रहा है, तो यही पोर्शन आपको बहुत अच्छे से कवर करना है। और ये पूछा गया कि किसने ये लाइन बोली थी, तो लाइन किसने बोली थी, पेलसेट ने बोली थी, राइट।
फिर आ गया ECONOMICS का। तो ECONOMICS में आपको करना क्या है एक्चुअली में, तो इसका ECONOMICS का क्वेश्चन सिक्स टू नाइन के बीच में रिवॉल्व होते रहते हैं, राइट, इसी के बीच में रिवॉल्व होते रहते हैं। तो आपको ज़्यादा मेहनत नहीं, मेहनत नहीं करनी, स्मार्ट वर्क अगर चुनोगे तो माइक्रो एंड मैक्रो, ठीक है, माइक्रो मैक्रो कर लो, क्लास ट्वेल्व का बुक है। एंड लूसेंट का जो पाँच फाइव ईयर प्लान है, लूसेंट के बुक में आपको दो पेज मिलेंगी, दो पेज में दिया हुआ है फाइव ईयर प्लान, ठीक है, महालनोबिस मॉडल एंड एवरीथिंग, तो वो चीज़ आप फॉलो कर लो, ठीक है। या हार्ड वर्क में आप चुनोगे तो ये पोर्शन सारा करो, plus eleventh N C R T, eleventh जो एन सी आर टी है ECONOMICS का, वो पोर्शन कवर कर लो, बाकी बात हो जाएंगी। ये आपका माइक्रो एंड मैक्रो दिखने में कुछ इस तरह होता है, ठीक। फिर आते हैं पॉइंट्स टू रिमेंबर, ठीक है, याद क्या रखना है आपको, स्टैटिक को CURRENT AFFAIRS से मिक्स करके पढ़ना है हमेशा। स्टैटिक जो है, स्टैटिक जो आपका हम माइक्रो मैक्रो में पढ़ोगे वो पार्ट हो गया, और CURRENT AFFAIRS जो है, जो बजट से रिलेटेड हो गया, इकोनॉमिक सर्वे से रिलेटेड हो गया, ठीक है, वो पोर्शन को आप याद रखना। आरबीआई ने कुछ गाइडलाइन निकाला या कुछ भी निकाला, जो टर्म्स यूज़ करते हैं न्यूज़पेपर में, तो वो पार्ट आपको याद रखना है CURRENT AFFAIRS में। तो इसके लिए आपको इशू कोई टेंशन नहीं लेनी है, आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, ठीक है, वहाँ पे सारा CURRENT AFFAIRS का पोर्शन कवर हो जाएगा, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। फिर बजट एंड इकोनॉमिक सर्वे से कुछ कुछ छोटे छोटे टर्म्स होते हैं ना, जैसे ब्लैक स्वान हो गया, व्हाइट स्वान हो गया, क्या होते हैं ये सब चीज़ें, तो वो सब चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि न्यूज़ में क्या चल रही है एक्चुअली, क्योंकि न्यूज़ से काफ़ी मर्ज करके इकोनॉमी का क्वेश्चन पूछा जाता है। स्टैटिक पोर्शन भी होती है काफ़ी। फिर टर्मिनोलॉजी एंड ग्लोसरी पार्ट, आप पूछोगे क्या होता है ये, तो टर्मिनोलॉजी जो है ये है, अब ग्लोसरी पार्ट ये पोर्शन है, चैप्टर के एंड में आपको ये मिल जाएंगी, ठीक है। ग्लोसरी पार्ट यहाँ से डायरेक्टली आप देखो, एक second, monotonic preferences, monopolistic competition, oligopoly, ये सब क्या होता है, ये सब, ये सारा कुछ यहाँ पे दिया हुआ है। प्लीज़ comment बॉक्स में आप इसका आंसर मेंशन करना, क्योंकि ये पोर्शन पढ़ो एंड इसका आंसर आप comment बॉक्स में देना। फिर हो गया कि match the list one with list two, सीधे डायरेक्टली ग्लोसरी से यहाँ पे पूछ लिया गया, तो ग्लोसरी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, टर्मिनोलॉजी भी। नेक्स्ट आते हैं कि ये बॉक्सेस जो मैंने आपको बोला था कि बॉक्सेस इंपॉर्टेंट हो जाती है, एक सेकेंड, या terminology and boxes part important हो जाती है। तो टर्म बॉक्सेस जो है प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर, डायरेक्टली ये बॉक्स पार्ट था, बॉक्स में से ये क्वेश्चन यहाँ से पूछ लिया और यहाँ पे स्टेटमेंट टाइप से क्वेश्चन दे दिया गया है आपको, तो इसका भी आंसर आप comment बॉक्स में बताना, क्वेश्चन नंबर देके। Next portion is CURRENT AFFAIRS, how to cover the CURRENT AFFAIRS. ये बड़ा क्वेश्चन है जिसमें बहुत सारे एस्पायरेंट्स कंफ्यूज होते हैं। तो CURRENT AFFAIRS के लिए आपको, आपके पास बहुत ऑप्शंस है। पहला तो मैंने दिया प्रतियोगिता दर्पण कवर करो मैगजीन से, जो लंबी आती है, 200 पेज 150 पेज की आती है, ठीक है। उसके बाद हो गया जीके टुडे की जो वीडियो होती है वो बहुत रेलेवेंट होती है, वो भी आप फॉलो करो, लेकिन बहुत लेंदी हो जाएगा क्वेश्चंस, क्योंकि एक वीडियो में 24 क्वेश्चन होते हैं हर एक दिन पे, तो उस हिसाब से अगर एक महीना पे निकालो तो वो अराउंड आपका वन सिक्सटी, um, उसे प्लस हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन आपके पास क्या है कि क्विक इन्फो चैनल ज्वाइन कर लो हमारा। टेलीग्राम चैनल जो है, क्यों पूछोगे वो, but why, what is the reason, तो वीडियो प्रूफ यहाँ पे दिया हुआ है। In fact starting of the video मैंने यही बताया था, वीडियो प्रूफ है यहाँ पे देख लो। और सिर्फ पंद्रह दिन में जो इक्कीस क्वेश्चन हमारा आया हुआ है उसकी वजह से ये बहुत रेलेवेंट है, तो चैनल ज्वाइन कर लो, क्योंकि हमारा पढ़ाने का तरीका मैंने पहले मेंशन करा हुआ है, हम मीम के थ्रू पढ़ाते हैं, तो ये मीम कुछ ऐसा है, तो ये चीज़ पोर्शन आप देख लो, क्योंकि यही तरीका है, क्योंकि आप इस तरह से ज़्यादा याद रख सकते हो इस चीज़ को, कोई भी टर्म्स को या क्वेश्चन को या CURRENT AFFAIRS को। टेलीग्राम का जो लिंक होगा आपको चैनल पे मिल जाएगा, या वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या comment बॉक्स में पिन मिल जाएगा। फिर आप MATHEMATICS में पूछोगे MATHEMATICS कैसे प्रिपेयर करें, तो इसका सिंपल स्ट्रेट एक है, MATHEMATICS for CDS R S Agarwal. यहाँ पे सब कुछ कट आउट करके दिया हुआ है कि क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, तो ये बुक आप ले लो, परचेस कर लो एंड पी वाई क्यू सॉल्व करो। डेफिनेटली पी वाई क्यू सॉल्व करने से आइडिया हो जाएगा कि क्या प्रकार का क्वेश्चन आ, आता है CDS में MATHEMATICS को लेके, तो ये पोर्शन आप कवर कर लेना। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है कि फिगर आउट करोगे कि चैप्टर और क्वेश्चन का वेटेज क्या है। अब कोई ट्रिग्नोमेट्री पोर्शन है तो ट्रिग्नोमेट्री पोर्शन का कितना वेटेज है, उसमें से कितने क्वेश्चन आते हैं वो पहले फिगर आउट कर लो। और रेगुलर प्रैक्टिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि MATHEMATICS is all about practices. Next you need about ENGLISH, तो ENGLISH में कैसे करें, तो ENGLISH के लिए फ्रॉम प्लिंथ टू पैरामाउंट करके नीतू सिंह का एक बुक है, ठीक है, तो वो पोर्शन आप देख लो। एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको देखता है, देखना है तो दिशा का देखो, बहुत ही बेहतर बुक है ये। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 2007 से 2021-22 का, इनफैक्ट अभी अपडेट हो जाएगा, शायद 22 में भी आ जाएंगे इसमें, तो वो वाला पोर्शन आप देख लो CDS का। एंड टोटली प्रैक्टिस के ऊपर बेस्ट है ये भी, आप चैप्टर वर्सेस क्वेश्चन आउटपुट देखना है, क्योंकि कौन से चैप्टर में कितना क्वेश्चन पूछा गया है, किस चैप्टर से, जैसे सिनोनिम्स हो गया, एंटोनिम्स हो गया, तो इसका 10-10 करके हमेशा पूछा जाता है, टोटल 20 क्वेश्चन होते हैं। तो इस तरह से आप फिगर आउट करना है कि किसको ज़्यादा टाइम देना है, किसको ज़्यादा, किसमें ज़्यादा वेटेज है। And last, last is, uh, that subscribe for more content, because, uh, you know, you know that we work hard for you all. बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, टाइम कंज्यूमिंग है, बहुत research करना पड़ता है इस चीज़ को निकालने के लिए कि आपको सही डायरेक्शन क्या दिया जाए। टिल देन, जय हिंद, वंदे मातरम।